मसाला टी पॉइंट से कवठा गाफ एवं मुख्य महा मार की और से जाने वाला मार का आधा अधुरा छूटा हुआ डामडी करन रास्ति का काम पिछली 11 महिने से ठंडे बस्ते में पड़ा हुआ है जिससे शेतर की नागडीक को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है इस मार्ग से छोटे बड़े वाहलों की हमेशा रेल चल रही थी है राद भी राद शेतर की कामगार मसूर वर्ग यहाँ से आना जाना करते है सदर मार्ग यह सारवशनिक बानकाम विभाग की खाती में आता है वारेगाव सुरादेवीटी पॉइंट से खसराना का नाफुर मुख्य महा मार्ग को जोड़ने वाला यह मार्ग है बताया जारा है कि यह मार्ग शॉटकर्ट मार्ग माना जाता है इस मार की हालत बहुत बुरी हो चकी है जगा जगा गड़े किनने से दरगटना को निमंतरन मिल रहा है एक और बताया जारा है कि पिछले साल का खसाला मसाला काउटा वारेगाओ की नागरिकोनी एवं वारेगाओ शाखा वँचित भोजन अगाडी ने सारवचिनिक बान का विभाग नधा संबंदित ग्राम पंचाथ प्रशासन को निवेदन दिया गया था मातर शासन प्रशासन की उदासें धूरन से क्यारा महेने होने की बावजूद भी इस मार का डामरीकरन पूरा किया नहीं गया जिससे आधा अधुरा छोड़ा हुआ मार का डामरीकरन जल से जल करने की मांग ग्रामस्त वववन्चित भोजन अगाडी वाडेगाओ शाखा नहीं की अन्यता आंदुलन का इशारा दिया गया सारवजनिक बांकाम विभाग की उप विभाग ये अभियंता करता कहते हैं कि इस साल या मार का काम बचट में नहीं बताया चारा है ये संबंदित आधा अधुरा चुड़ा हुआ मार की डामरीकरन काम के लिए इस साल हड़ों में 25 लगा यह काम पुरा के जाने की प्रतिक्रिया उप विभाग ये अभियंता शेक इन्होंने दी बीसीन न्यूज के लिए खापर खेड़ा से दिलिप कचबिय की रिपोर्ट